आई ठके हारे समंदर तू मचलता क्यों नहीं है तू छलता क्यों नहीं है साहिरों को तोड़ के बाहर निकलता क्यों नहीं है तू मचलता क्यों नहीं है तू छलता क्यों नहीं है नमस्कार हम है इस वक्त जैपूर लिटरिचर फेस्टिबल में जो क्लाक्स होटल में पूरा है जैपूर में और माइक में यह तो क्या हूँ आवाज मेरी तेज है और हम आए हैं आप आप देख सेपने हैं मेरे किताबे रखे हुए जो अंग्रेजी में आई थी अब यह फ्र जो इसका अनुवाद है यह मेरे किताबे लेकिन मैं बात सिर्फ अपने किताब पर नहीं करूंगा जो यहां पर किताबे हैं एक नज़र में अगर आप देखें तो एक बदलाव नज़र आता है कि जायतर जो किताबे हैं वो इतिहासिक व्यक्तियों के उपर है और जिनके जर्य उन्हें नयक्त बनाया जा रहा है अइसा लग रहा है कि उन्हें इतिहासमें कम जगह मिले है लेकिन इतिहास ने अपनी यात्रा बहुत अलग तरीके से तय्की हैं जब शुरुवाती दिनों में इतिहास इसी तरह से लिखा जाता था व्यक्तियों का इतिहास लिखा जाता था उनकी महानताओं की चर्चा होती थी लेकिन बाद में धीरे धीरे लगा कि इतिहास को देखने की यह समगरता यह दृष्टी जो है वो ठीक नहीं है तो इसलिए ब से अच्छा लगता है कि कोई उससे जब आप प्रक्रियाओं का इतिहास पढ़ेंगे तो बहुत वक्त लग जाता है समझने में सोचने में अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग समय में आपको यात्राएं करनी पड़ती हैं मगर राजनिती चाहती है कि तुरंत कोई एक नायक मिल जाए जिसके नाम पर भावुकता पैदा की जाए माला पहनाया जाए जैनती मनाई जाए और इस तरह से कहा जाए कि इतिहास वेंग का अंदेखा हुआ है तो ये बदलाव दिख रहा है कि बहुत सारे राइटर जो है वह व्यक्तियों के ऊपर लिखी गई किताब आ रही है आप शुरू कर सकते हैं फिल्मों से आप देखे कि ये गुरुदत पर किकी किताब है और इस तरह की किताबे तो आती ही रहती है और हरी प्रसाद चरसिया जी पर किताब है ये लेकिन एतिहासिक चीजें आप पढ़िए कितने शांदार बांसुरी वादक रहे हैं ऐसी किताबों की चर्चा बहुत कम होती है लेकिन इतिहासिक नायक भूंदे जा रहे हैं आप देखिए S.D. बर्मन पर ये किताब आई है लगता है सत्या सरन ही ये किताबे लिख रहे हैं तो ये इतिहास में ये भी एकिताब है कि सांतनुदास की ये किताब इंडिया किताबों के उपर वहत्यों के नाम आई उसमें हावी होते चले जा रहे है और जिससे आप कह सकते हैं कि इतिहास को इसकिताब को देखना चाहेंगे इसमें ये भी आ गए है स्टैलिन तो ये भी इनके तान्हशाही दौर को भी इतिहास में याद किया जाता है किया जाना चाहिए इनके समय के रूस के बारे में याद किया जाता है इन सब ताना शाहों को जानना चाहिए तभी आपको पता चलेगा कि इनके बहुत ही रिटेल संस्क्रण, खुद्रा संस्क्रण, आज के दौर में अलग-अलग तपनीकी अलग-अलग तरीकों से आपको नजर आएगे, तो अच्छी किताबे हैं यहाँ पर, तो आपको और कुछ किताबे दिखाना चाहता हूँ, जो नहरू, ये किताब आई है, त्रिपूर दमन सिंग की, और नहरू, मुखर्जी और सम्विधान का पहला संशोधन, ये किताब आई है, ये अंग्रिजी और हिंदी मे किताबे दिखा रहा हूँ, बहुत सारे चीजें, क्या हो रही है किताबों के दुनिया में, Half Empress, ये किताब है, चित्रा बेनर्जी का यहाँ पर प्रस्तावना है, त्रिप्ति पांडे की किताब है ये, और ये इस तरह के अगर जासुसी कानियों में, ये बहुत अच्छी कि किताब है, विद्या कृष्णन की, तो ये फैंटम प्लेग, इस किताब में ये चीज़ डील किया गया है, कि बहुत सारे जो डॉक्टर हैं, वो आपको कई तरह के गार जरूरी एंटिबाइटिक्स देते हैं, और एंटिबाइटिक्स देते हैं, आपके शरीर की प्रतिर्य किताब है, विद्या कृष्णन की, फैंटम प्लेग, मतलब इसे भी एक प्लेग कहा गया, महामारी कहा गया है, कि टीबी का जो रोग हमारे जीवन में फैला हुआ है, तो आप देख सकते हैं, अब ये की किताब आई थी, उनकी जीवनी लिखती है, अक्षा मुकूलने अंगिल हैं, और निर्मल वर्मा के जीवन पर अंग्रेजी में किताब आई है, तो हिंदी के लोग अंग्रेजी में देख रहे हैं, अच्छी बात है, पहले भी दिखते रहे हैं, तो ये बड़ी बदलाव नहीं है, तो ये तो ये डरिंपल साहब का कुना है, यहां पे उन किताबों को पढ़ता हो, उनकी किताबों को, ये भी किताब की काफी चर्चा रही है, एनार की वाली किताब की, वाइट मुगल की भी काफी चर्चा रही है, तो एक सिटी अप जिन की चर्चा रही है, तो एक अधभुत लेखक हैं, विलियम डरिंपल, और नेताओं पर भी तो राजस्थान के उपर अगर आप जानना चाहते हैं, इतनी मोटी किताब राजस्थान के इतिहास है, तो अब बताइए कि इतिहास परता कौन इस देश को, जायत और जो अच्छे छात्र होते हैं, या जो नहीं भी होते हैं, उनको ठेल ठेल के इंजिनिरिंग, जो अगला 15 साल के लिए मेडिकल की किताबे पढ़ने में फिक्स हो जाता है, जो इंजिनिरिंग में जाता है, नौकरी और देहज मिलते ही पढ़ना बंद कर देता है, जादा तर लो, तो अब अचानक आप एक सुबह उठते हैं, किताब हमें इतिहास नहीं पढ़ाया गया, उनसे पूछे कि वो अपने जीवन में पढ़ते कितना गंटा थे, तो उनको जवाब देते नहीं बनेगा, तो एक तरह से, अब ये सब भी किताबे हैं, आप देख लिए ब्रिटिस इंगियन आर्मी पर लिखी गई हैं, इतनी सारी किताबे हैं, पढ़ेंगे तब आपको चलेगा कि इतिहास में क्या-क्या पढ़ाया गया है, विवेका अनंद पे ये किताब आई है, इसे ने लिखाई है, हिंदी इदर है, तो ये हिंदी की दुनिया है, ये बहुत अच्छी किताब है, प्रभाद रंजन की किताब है, कोठा गोई, और ये मजफरपुर, बिहार के बारे में आपको कैसे बता सकता हूँ, पढ़ना आपको है, मैं नहीं पढ़ रहा हूँ, तो इसलिए मेरे बारे में ऐसी कोई धारना आप बहुत जल्दी नहीं बनाईएगा, और ये जावेदर, इस किताब की काफी चर्चा हो रही है, जादू नामा की, और ये वो किता से हटकर अपनी कहानियों, किस्सों और कलपनाओं के जरिये, किस तरह से एक दुनिया रचती है, और उस दुनिया में कोई सीमा नहीं है, आप कहानी किसी और प्रदेश में घट रही होती है, लेकिन कलपना चल रही होती है, पाकिस्तान के हिस्से की, तो बहुत ही सुन्दर कहानी है कि अगर आप देखें उनकी कलपनाओं की नज़रिये से देखें शायद इसलिए ये कहानी बहुत सिमाओं को पार करती है इसलिए इसलिए इसे इंटरनीशनल बुकर मिला है और इताँजली श्री की ये तो आप देख सकते हैं और हम आपको क्या बता सकते हैं कि बहुत सारी इहां पर किताबें हैं नवतेज सरना यह भीरोक्रेट है भारतिय विरेश सेवा में थे और इन्होंने गुरु नानक जी पर किताब लिखिये हिंदी में यह शायद पिंग्विन से आई है तो पढ़ना चाहिए हमारे भारत की यात्रा रही है उस यात्रा के यह बहुत महत्वपून यात्रियों में से एक है जो तमाम धर्मों की और उनकी उबस्तितियों को बहुत बहतरीन तरीके से नानक समझते हैं और उन सब को मिला कर एक शांती का सुत्र आपको देने के कोशिश करते हैं तो अगर आपको चाहिए शांती चाहिए जीवन में तो आप नानक के पास चले जाए वो आपको अपना लें तो एक तरह से और आपको क्या दिखाऊं मैं और हिंदीगी किताब है इतनी हैं ऐसे कैसे हो सकता है कि यह नामवर्ण सिंग की किताब है मनुरंजन भागा हुआ लड़का यह है मनुरंजन व्यापारी के किताब यह भी बहुत ही इसकी चर्चा हुरी है एक तरह से और तो अब आपको कितना कुछ बताएं इसका मतलब अगर आप कोशिश करें कि अपने भीतर पढ़ने कई लोग उचने है क्या पढ़ना चाहिए बताईए तो एक दो मैं कोई बाबा नहीं हो कि हर बीमारी का इलाज आपको बता दूँ लेकिन हाँ अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो अपनी रूचियों का विस्तार कीजिए उस बांगला देश के तरफ क्या लिखा जा रहा था तो उस तरह की कहानिया आप पढ़ने तो आपको एक समाज को उसकी भावनाओं को भी समझने में आपको मदद मिलेगी आप थोड़ा सा और कुछ जानेंगे इतिहास को अपने समय को समझने के लिए आप और बहतर तरीके से जिसे कहते हैं लैस हो सकेंगे एक्विप्ट हो सकेंगे तो राना सफी हैं इनकी भी बहुत सारी किताबे हैं इतिहास और दिली के इतिहास पर तो अगर आप इनकी दुनिया में प्रवेश करेंगे तो आप दिली को इतना जानेंगे इतना जानेंगे कि आप उसे बाहर नही पढ़कर आप भी लिखिए, सिंपल बात है, इसका तो एक ही समाधान है, पर आप यह नहीं कह सकते हैं कि हमें नहीं पढ़ाया गया, और हम नहीं पढ़े, सचाई यह है कि आप पढ़ते नहीं हैं, और लिखने वाले इस देश में इतिहास का एर बहुत कम है, कोई अगर मंतर अगर आप पूछेंगे, तो मैं आपको लिख के देता हूँ कि जनाब से एक जवाब देते नहीं बनेगा, उनके हालत खराब हो जाईए, लेकिन वो कहेंगे, हाँ जी इतिहास नहीं पढ़ायाएंगे, आप भी बैठे बैठे कहेंगे, इतिहास नहीं पढ़ायाएंगे, और हमेशा किताबों के दुकानों पर खरीदने के लिमत आईए, देखने के लिए भी आईए, कि इन किताबों की सूची को देखना, इनके कवर को देखना भी अपने आपे बहुत सुंदर अनभा होता है, तो यह कितना सुंदर है, यह देखे, गणित पर किताब निकल आई ग्ारा Can आफ एर किताबहों की दुकानों में भठादेंगे आज नहीं। वुशव किताबते हैं और केसशना करते हैं। क्याफि आजमी के किताब है। हमने तो नहीं, मुझे नहीं मालूम था कि कैफी आजमी किया किताबा थी है, तो पढ़ दूँ, ए ठके हारे समंदर तू मचलता क्यों नहीं है, तू छलता क्यों नहीं है, साहिलों को तोड़ के बाहर निकलता क्यों नहीं है, यहां समंदर आप है, जो आप इस तरह के साहिर की रचना अलग-अलग वक्त में कैसे ट्रांसफॉर्म हो जाती है ए ठके हारे समंदर तू मचलता क्यों नहीं है तू छलता क्यों नहीं है तू मचलता क्यों नहीं है तू मचलता क्यों नहीं है तू छलता क्यों नहीं है तेरे साहिल पर सितम की बस्तियां आबाद हैं श इसी काली बस्तियों को तू निगलता क्यों नहीं है, तू उचलता क्यों नहीं है, तू मचलता क्यों नहीं है, तुझ में लहरे हैं, न मौजे हैं, न शुर, जुल्म से बिजार दुनिया देखती है तेरी योर, तू बलता क्यों नहीं, तू उचलता क्यों नहीं, तू मचलत अब देखिए आपकी राजधानी दिल्ली में इस देश की राजधानी दिल्ली में महिला कुछती खिलाडी धरने पर बैठी हैं कि एक ताकतवर सांसद उनके साथ यौन शोशन करने की कोशिश करता है आरोप लगाते हैं लेकिन महिला बाल विकास मंत्री बोल नहीं पाते हैं और आप उनके समर्थक होकर बोल नहीं पाते हैं तो आप ठके हारे लोग हैं इसलिए कैफी को पढ़िए तो आपको समझ में आएगा कि क्यों नहीं आप मचल पा रहे हैं क्यों नहीं आपके भीतल बेचैनिया पैदा हो रही हैं इसलिए किताबों के नजदीक आनी की जो प पढ़ाया नहीं गया इतनी सारी किताबें आप एक जीवन में पढ़ भी नहीं सकते हैं तो इसलिए कोशिश कीजिए कि आप अपने अपनी किताबें अपनी पसंद चुनें पर यह किताब तो बहुत अच्छी हाथ में लगए तो यह सारी रेकॉर्डिंग व्रिंदा शर्मा क कर रहीं थी और इनकी उंगलियों में देख रहा हूं दर्द होने लगा है तो मैं अब रुपता हूं दन्यवाद नामस्कार महरविश्च कमार